अब देखिए, motion of a car on a circular level road, motion of a car on a circular level road. Level road का मतलब होता है कि रोड जो आपकी है वो सीधे है, ऐसे मतलब प्लेन है और वो सर्कुलर है और उस पर कार को मूव कराना है, तो किस प्रकार से कार को मूव कराएंगे उसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। जरा सावधान होकर सुनिएगा, टफ नहीं है, थोड़ा सा इसको फील करिएगा। देखिए, कार जब सर्कुलर पाथ में मूव करती है तो उसे सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए कौन सा फोर्स चाहिए? सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। सेंट्रीपिटल फोर्स एक्चुअली होता नहीं है, कहीं से देना पड़ता है, ठीक है। अगर आप एक, एक रस्सी लेकर के एक उसमें पार्टिकल बांध के घुमा रहे हो, ठीक है, तो वो जो बॉडी, जो पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है उसको सेंट्रीपिटल फोर्स रिक्वायर्ड है, वो कहाँ से मिल रहा है? अगर आप इस प्रकार से इसको घुमा रहे हो एक पार्टिकल को, तो अगर यहाँ पार्टिकल है तो इधर जा रहा है, यहाँ है तो इधर जा रहा है, यहाँ है तो इधर जा रहा है, यहाँ है तो इधर जा रहा है। अगर यहीं पे छोड़ दीजिए तो पार्टिकल इधर चला जाएगा। तो लगातार आप इसको सर्कुलर पाथ में मूव करा रहे हो तो एक्चुअली में आप टेंशन लगा रहे हो उस रस्सी के ऊपर। अगर आप रस्सी नहीं पकड़ेंगे तो वो आप उसको सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं मिलेगा। तो सेंट्रीपिटल फोर्स एक्चुअल में होता नहीं, उसको देना पड़ता है कहीं से, बाहर से कोई एक्सटर्नल एजेंट देता है उसको, ठीक है। अब हम रोड पे जब कार चलाते हैं और सर्कुलर रोड होती है तो कैसे उसको फोर्स मिलता है, जरा समझिएगा। हाँ, friction लगता है। ये एक सर्कुलर रोड है, पूरे सर्कल नहीं बना रहे, ये एक सर्कुलर रोड है, हमारी कार ऐसे मूव कर रही है, ठीक है। और ये इस यहां पर हमारी कार का फ्रंट फेस हम दिखाई दे रहे हैं, पूरी कार में बैठ के नहीं दिखाएंगे, ये फ्रंट फेस है। ये हॉरिजॉन्टल रोड सीधी है बिल्कुल, है। अरे ठीक है भाई <laughs> अच्छा चलो ठीक है, है कार हम अपने आप को ही बनाते बैठा दें इसमें, ज़्यादा मेरा अच्छा डायग्राम बनता नहीं इसलिए मैं ज़्यादा नहीं बना रहा हूँ, ये ठीक इतना ही ठीक है, ठीक है। अब एक देखिए, कार का एक तो वेट नीचे की तरफ काम करेगा और कार का जो रिएक्शनरी फोर्स होगा, अब मैं आर नहीं मानूंगा क्योंकि आर रेडियस मानते हैं हम यहां पर, और reactionary force, normal reaction force ऊपर की ओर काम करेगा। अच्छा, कार जिस रोड पे चल रही है, कार के वेट को आप चेंज नहीं कर सकते, <clears throat> यानी नॉर्मल रिएक्शन फोर्स को आप चेंज नहीं कर सकते। friction डिपेंड करता है कार के टायर और सड़क के बीच का के सरफेस पर, यानी उसका एक कोफिशिएंट ऑफ friction होगा। तो जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा यहां पर, फ्रिक्शनल फोर्स वो क्या होता है? म्यू इंटू एन। इसको आप चेंज नहीं कर सकते, ये एक फिक्स है कि आपके टायर और सड़क के बीच में एक फ्रिक्शनल फोर्स लगना है, वो फिक्स है, ठीक है। अब आपको चलने के लिए सेंटर की तरफ, जो कि इसका रेडियस आर है, सेंटर की तरफ एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। वो कौन प्रोवाइड करता है? friction प्रोवाइड करता है। सेंट्रीपिटल फोर्स करता है friction. मैं एफ एस मान लेता हूं, वैसे एफ एस नहीं है यहां पर, एफ के है, काइनेटिक friction हो रहा है, बॉडी चल रही है, ठीक है। अच्छा, ये होता है M V square upon R, हमने अभी इक्वल नहीं लगाया यहां पर, और ये होता है mu, mu, mu K into N. यानी कि अगर ये मान लिया friction फोर्स 50 न्यूटन का है, यही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है, अगर friction फोर्स 50 न्यूटन का है तो आपको सेंटर की तरफ चलने के लिए 50 न्यूटन तक तो फोर्स देगा। अगर आपने ज्यादा स्पीड बढ़ा दी तो उससे ज्यादा friction लग नहीं सकता, यानी उससे ज्यादा आप स्पीड नहीं कर सकते। यानी आपके जो की जो स्पीड ऐसी होनी चाहिए कि आपका जो सेंट्रीपिटल फोर्स हो वो अधिक अधिक से अधिक कितना होना चाहिए, या उससे, या उससे आपका सेंट्रीपिटल फोर्स जो रिक्वायर्ड है देगा कौन? friction देगा। अब friction कितना दे रहा है? उससे ज्यादा देगा नहीं, और उससे ज्यादा अगर आप लेते हो तो सेंटर की तरफ फोर्स, भाई friction क्या दे रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स दे रहा है अंदर की तरफ, और और जो friction किधर लग रहा है? बाहर तरफ, या यूं कहिए आपके सेंट्रीपिटल को सेंट्रीफ्यूगल तरह करके बैलेंस कर रहा है। और अगर आपने स्पीड बढ़ाई तो वो सेंट्रीपिटल फोर्स आपको नहीं मिलेगा और आपकी कार क्या कर जाएगी? स्लिप कर जाएगी। तो आपको अधिक से अधिक इतना वेलोसिटी लेनी है कि आप या तो इसके इक्वल हो जाएं या इससे कम रहे। समझ में आई बात? यानी आपका सेंट्रीपिटल फोर्स काइनेटिक friction से ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि, क्योंकि कारण है ना कि भाई सेंट्रीपिटल फोर्स को प्रोवाइड कौन कर रहा है? सेंट्रीपिटल फोर्स को कौन प्रोवाइड कर रहा है? friction कर रहा है। उससे ज्यादा अगर आप लगाओगे तो आपको सेंट्रीपिटल फोर्स देगा कौन? तो ये हो गया M V square upon R is less or equal to mu K. क्या होता है? म्यू के को म्यू के लिखो, एन किसके इक्वल होता है? एफ सी सेंट्रीपिटल के लिए हमने लिखा है, और एफ के हमने काइनेटिक friction के लिए लिखा है। ये वैल्यू तो ऐसे लिख दी हमने। <clears throat> एम एम कैंसिल हो गया, तो v is less or equal to under root mu K into G R. आप म्यू के लिखो, केवल म्यू लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यानी आपकी velocity under root mu K into G R के बराबर होनी चाहिए, उससे ज्यादा नहीं होनी चाहिए। समझ में आ गई बात?
अब आप कहीं पर <clears throat> रोड पे जा रहे हैं, अब रोड तो रोड है, उसका एक डिज़ाइन है, उसमें डामर है जो भी पड़ा हुआ है, उसका friction फिक्स है। ये मान के चल रहे हैं कि आपके साइकिल जो गाड़ी के टायर सही होंगे, मेरी तरह नहीं होंगे। नहीं मतलब अरे वो टायर क्या हो जाते हैं जब, क्या कहते हैं उसको, जब, हाँ हाँ वही बात, मैंने कहा वो मेरी तरह नहीं है। <clears throat> तो उसका अपना एक friction होगा, एक आइडिया होगी कि गाड़ी कितनी वेट की होगी, ये लगभग रहता है। आर आप चेंज नहीं कर सकते क्योंकि सड़क जैसे घूम रही है उसका रेडियस फिक्स है। तो पहले लिख देते हैं कर्व अहेड, कर्व अहेड आपने जानते हो ना, जैसे आप कहीं जा रहे हो और दिल्ली आ गया है, जब दिल्ली शुरू हो गया तो क्या बोलते हैं आप, दिल्ली स्टार्टेड क्या बोलते हैं, दिल्ली शुरू हो गया है, क्या इंग्लिश में करोगे आप, तो इंग्लिश मीडियम के हो। दिल्ली शुरू हो गया है, दिल्ली अहेड, अहेड वर्ड होता है, ए एच ई ए डी। तो लिखा हो, लिखा रहता है curve ahead, speed limit 40 kilometre per hour लिखा होता है ना, क्योंकि उनको मालूम है कि आप क्या कंट्रोल कर सकते हैं। आप एम को चेंज नहीं कर सकते, आप आर कैपिटल मान लो क्योंकि हमने आर, आप, आप रेडियस को चेंज नहीं कर सकते, आप friction नहीं चेंज कर सकते जो सड़क और टायर के बीच में, मान लेते हैं टायर आपके जो है ठीक ठाक है, ऐसे नहीं है, तो आप अपनी वेलोसिटी चेंज कर सकते हैं, तो कहते हैं 40 लिमिट होनी चाहिए। लेकिन हम भी कम नहीं है, हम तो भाई फरारी लेके घूमते हैं, हमने 100 पार कर दिया उठा करके, गाड़ी पता लगा खाई में चली गई, बाहर चली गई, क्योंकि जो friction था जो सेंट्रीपिटल प्रोवाइड कर रहा था वो बेचारा 50 न्यूटन तक प्रोवाइड कर रहा था, तो हम बहुत स्पीड चलते हैं। या अगर कोई स्लिपरी रोड है, वहां मिट्टी पड़ी हुई है, तो सिंपल सी बात है वो दिक्कत करेगा आपको, स्लिप कर जाएगी गाड़ी, तो आपकी लिमिट वहां लिख दी जाती है कि लिमिट 40 होनी चाहिए। इंडिया में आप 100 कर दो कोई दिक्कत नहीं, अब तो खैर दिक्कतें आने लगी, लोग कैमरा लग जाते हैं। अगर आप यहीं पर गल्फ कंट्री में चले जाइए तो 40 मतलब 40, नॉट 40.1। 40.1 गए कि आपके मोबाइल पे मैसेज आया कि मिस्टर अर्नोड नैरनोड, due to the speed, more speed, your this much amount has been deducted from your account. काम खत्म। वो आपको नहीं करें और रुको भैया 100 रुपया ले लो, अरे भाई साहब नहीं, नहीं गया काम से, ठीक है। बेंडिंग ऑफ साइकिलिस्ट, समझिए जरा इसको रिचार्ज कर ले। अब पहले आप साइकिल पे बैठ जाइए और सीधे चलिए सड़क पे। क्या आपको फील हो रहा है, कैसे फोर्स आप पे लग रहा है? गद्दी पे आप बैठ के सीधे चल रहे हैं, हैंडल घूम घुमा नहीं रहे, बिल्कुल सीधे हैंडल पकड़े हुए हैं।
यानी एक तो आपका वेट है जो नीचे की ओर काम कर रहा है, रिएक्शन फोर्स आपके वेट को बैलेंस कर रहा है, और दूसरे दोनों हैंडल आप पकड़े हुए हैं, वे एक दूसरे के फोर्स को बैलेंस कर रहे हैं। जरा फील, साइकिल पे बैठ के फील करिएगा, उतर के नहीं। चलाते हो ना, वेरी गुड। देखो ये हमारी साइकिल है, मैं अब ऐसे आदमी नहीं बना पाऊंगा। यहां ये दोनों हैंडल हैं, ठीक है, और ये हम बैठे हैं, चलिए हम ऐसे ऐसे बना देते हैं मुच्छे उच्छे लगा करके, और ये हमारा वेट नीचे की तरफ काम कर रहा है और ये रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ काम कर रहा है, और ये हैंडल F1 और ये इस हैंडल पे F2 force लग रहा है। हैंडल पकड़ोगे आप दोनों हाथ से एक हैंडल ऐसे पकड़ लो, नहीं बहुत लोग जो, जो वो होते हैं ना, जो कलाकार होते हैं वो कर लेते हैं, अलग ही बात है कि वो बैलेंस बना सकते हो आप, लेकिन नहीं पकड़ सकते ना। अगर आप एक हाथ से चलाते हो तभी दूसरे हैंडल को ऐसे बैलेंस, ऐसी कोशिश करते हो कि फोर्स उधर को लगता रहे। ये हैंडल ये हैंडल एक दूसरे के फोर्स को बैलेंस करते हैं। कर लिया, यानी F one is equal to F two, F one is equal to F two and R is equal to M G. ये पहला केस है जब हम साइकिल में सीधे चल रहे थे। अब जरा हम मुड़ने जा रहे हैं, सावधान, देखो ध्यान से, देखिए ये हमारा, जब हम ऐसे मुड़ गए, हम ऐसे मुड़ गए, देखिए ऐसे टर्न हुए हैं ना, ज्यादा मुड़ गए हैं, थोड़ा कम मुड़े, थोड़ा सा ऐसे मुड़े, ये हमारे साइकिल का पहिया था यहां पर, ये साइकिल का पहिया था यहां पर। एक्चुअली में देखिए ये रिएक्शन फोर्स यहां ना काम करके साइकिल के पहिए के अपोजिट काम कर रहा था, मतलब है वो दिखा वही रहे हैं, ये आर इसके अपोजिट काम कर रहा था। तो देखिए यहां पर तो साइकिल का पहिया था, तो हमारा वेट तो इधर की तरफ काम कर रहा है और रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ काम कर रहा है। अभी एक दूसरे के ये पैरेलल है, ठीक है। ये क्या करेगा, आपको ऐसे गिरा देगा। एमजी आपको नीचे घसीट रहा है, आर आपको ऊपर उठा रहा है और आप ऐसे गिर जाओगे। देखिए साइकिलिस्ट ऐसे सीधे था, अब वो साइकिलिस्ट ऐसे घूम गया है, यानी जो सीधे साइकिलिस्ट था वो ऐसे हो गया है, लेकिन उसका पहिया यहीं पर है।
तो उसका जो रिएक्शन फोर्स पहिए पे है वो तो ऊपर की तरफ काम कर रहा है, उसका वेट नीचे की तरफ काम कर रहा है और वो वर्टिकल से थीटा एंगल पे घुमा हुआ है। ये वेट क्या करेगा आपका, आपको नीचे की ओर धक्का मारेगा और ये रिएक्शन फोर्स ऊपर की तरफ खींचेगा, तो आप ऐसे गिर जाओगे। समझ में आई बात? आप झुके हैं इधर की तरफ, यानी इधर है सेंटर उस सर्कल का, सर्कुलर पाथ है ना, तो ये इसका रेडियस हो गया। ये जो फोर्स हो, ये इधर लगेगा सेंट्रीपिटल फोर्स, वो आपको इस वाले फोर्स से बैलेंस करना पड़ेगा। ठीक है, जरा देखिए ध्यान से, यानी कि ये आपने F2 इधर घसीटा, F ऐसे खींच रहा तो आपको सीधे ऐसे कर रहा है ना। देखो mg, mg किधर खींच रहा था आपको, नीचे की तरफ। नहीं, आप यहां डायग्राम देखो, डायग्राम देखो, इसे प्रैक्टिकली देखिए ना, ये mg था, R ऊपर था, तो ये mg था, R ऊपर था, mg नीचे काम कर रहा, R ऊपर, तो ऐसे आप गिर रहे थे, नहीं गिर रहे थे? अब देखो जरा, इस पहिए पे, पहिए को देखिए, सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है, यानी कि ये सेंटर तरफ फोर्स ऐसे घसीट रहा है आपको, और इस वाले हैंडल पे ऐसे घसीट रहा है, तो ये आपको ऐसे घसीट के सीधा करने की कोशिश कर रहा था, ये गिराने की कोशिश कर रहा है, ये घसीटने की कोशिश कर रहा है, दोनों ही आपको रोटेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर दोनों का मोमेंट टॉर्क सेम हो जाए तो ना तो ये भाई साहब गिरा पाएंगे, ना ये आपको इधर गिरा पाएंगे। सब सही मैं कह रहा हूं। तो ये जो दो कपल हैं आर और एम जी और F2 और F दोनों सेम है, दोनों का मोमेंट कैसा होना चाहिए? समझ में आ गई बात? मोमेंट क्या होता है? फोर्स, ये डायग्राम बना लिया है, देखिए मोमेंट क्या होता है, जो फोर्स आपको रोटेट करने की कोशिश करे उसी तो मोमेंट कहते हैं, टॉर्क कहते हैं। तो ये दोनों फोर्स टॉर्क एक्ट करा रहे हैं और दोनों इक्वल अपोजिट है, पैरेलल है, तो उसको हम कपल कहते हैं। कपल क्या होता है? दो इक्वल और अपोजिट फोर्सेस, इसको कपल कहा जाता है। इनका मोमेंट क्या होता है? कोई एक फोर्स और इनके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस के प्रोडक्ट को हम कहते हैं टॉर्क या मोमेंट ऑफ फोर्स। कोई एक फोर्स और इनके बीच की डिस्टेंस के प्रोडक्ट को हम कहते हैं टॉर्क। ठीक है, ये डायग्राम प्रैक्टिकली समझ में आया कि नहीं आया? यानी कि ये mg और R आपको ऐसे खींच रहे हैं और ये हैंडल का F2 force इधर भी लग रहा है, ऐसा नहीं इस वाले को आपने रिलीज कर दिया ये F1 को, और ये F2 इधर घसीटेगा और F इसको सीधा करेगा। तो इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम यानी आप गिरे ना, क्या होगा? मोमेंट ऑफ फोर्स आर और एम जी, दोनों में एक कोई लेंगे ना, is equal to moment of force F और एफ टू। समझ में बात नहीं आई? अब इसके जरा नेमिंग कर दो ए बी सी। अब देखो मोमेंट का फॉर्मूला भी हमने क्या बताया, कोई एक फोर्स और दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, पहले बाद में लिखिएगा, पहले समझ लीजिएगा। हमने यहां फोर्स लिया एम जी, देखो ये एम जी है, ये आर है, ये लाइन ऑफ एक्शन है दोनों की, इनके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस ए बी है, तो यानी कि ये क्या होगा, M G into A B is equal to, ये एफ लिया हमने क्योंकि एफ और इस वाले हैंडल के फोर्स को बराबर है, ये एफ टू है, ये एफ है, ये पैरेलल है, इनके बीच की दूरी क्या है, ए सी है, ये एफ टू ये एफ, ये, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो इंटू ए सी। अब प्रॉब्लम है ए सी अलग है और ए बी अलग है, तो हम चाहें तो एम जी और ए बी को लिख सकते हैं आप बी सी साइन थीटा, तो B C sine theta is equal to F होता है M V square upon R, और ए सी को लिख सकते हैं बी सी कॉस थीटा, लिख सकते हैं ना। बी सी बी सी कैंसिल हो गया, कॉस को इधर ले आओ तो इधर हो गया टेन थीटा, इधर है M V square upon R into M G, M cut गया, तो tan theta is equal to V square upon R G. तो अगर आप थीटा एंगल से घूमते हैं तो ये V square upon R G होना चाहिए ये फॉर्मूला। अब जरा समझिएगा, थीटा आप साइकिल के केस में चेंज कर सकते हैं, आपको अगर वी बढ़ाना है तो थीटा बढ़ा लीजिए। तो जब हम बाइकर्स होते हैं या साइकिल, जो साइकिलिस्ट बहुत तेज और रेस करते हैं तो क्या करते हैं, अपने आप को ऐसे झुका लेते हैं क्योंकि उनको वी ज्यादा करना होता है। यही जरा कार में आ जाओ, friction छोड़ दो कार में, friction वाला कॉन्सेप्ट छोड़िए, कार को झुकाना है तो आप क्या करेंगे, थीटा चेंज नहीं कर सकते कार का आप, क्योंकि साइकिल, साइकिल का जो ये, यही कार में लगेगा क्वेश्चन, friction की बात मैं नहीं कर रहा हूं। तो कार में भी क्या होगा कि हम जो सड़क होगी थीटा एंगल से घुमा देंगे, तो सड़क का थीटा फिक्स हो गया, कार भी उतने एंगल से उड़, ऐसे उड़ जाएगी। उस सड़क का आर फिक्स है तो हम वहां क्या एडजस्ट करेंगे, वी को एडजस्ट करना पड़ेगा। साइकिल के केस में क्या होता है, थीटा हम चेंज कर सकते हैं, आर भी हम चेंज कर सकते हैं, हम दूर से जाकर के ऐसे घुमाएंगे। अगर हम ज्यादा वेलोसिटी चलेंगे तो हम आर, आर भी हमको बढ़ाना पड़ेगा ना। समझ में आ गई बात, इसको नोट कर लीजिए आप।